नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम तो माई चैनल, रिव्यूस एंड रेसिपीस बाई रामेश्वरी मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें पूरा वीडियो जरूर देखें मैं फिर से एक बार लेकर आई हूं, फिलिप्स एयर फ्रायर रेसिपी क्विक ईजी एंड हेल्दी एयर फ्राइड मश्रूम्स इसके लिए मैंने लिये है ये बटन मश्रूम्स और नमक के पानी में इसे अच्छे से धो कर मैंने पूरा पानी जो है वो स्ट्रेन करके निकाल दिया है अब इने हम दो टुकडों में काट लेंगे अब इन मश्रूम्स को हम मैरिनेट करेंगे मेरिनेशन के लिए मैंने मेन इंग्रियेंट जो लिया है वो है दही क्यूंकि इन मश्रूम्स को मैं खट्टा और तीखा स्वाद देना चाहते हूं तो दही तो खट्टा रहता ही है तो उसमें मैं डाल रही हूं लगार यहां नमक और लिए लाल रंगा इसके लिए दाल दिल्हाने ज़ेया हूं लाँ छिलि पाउडर और इसमें डाल रही हूं मैं ग्रीन छिली सॉस थोड़ा तीखा पन बढ़ाने के लिए और एक आधा नीम्बू में इसमें निचोड रही हूँ जिससे खट्टापन भी बढ़ेगा अब इस मिक्स को हम अच्छे से मिला कर तयार करेंगे और फिर इसमें हमें मश्रूम्स को डालना है मिक्स करना है और मैरिनेट होने के लिए रखना है कम से कम 20 मिनिट तर्ट झालना है मिला कर दो जिससे खबड़ेगा आधाओ करेंगे और रही हूँ ओड़ेगा तर्ट अब हम फिलिप्स एर फ्रायर को प्रिहिट करेंगे 185 डिग्रीज पर 5 मिनिट के लिए अब जो मश्रूम का मिक्स है जिसे हमें मैरिनेट करने के लिए रखा था उसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून तेल और यही तेल एर फ्राय होने के लिए खाफी होगा तेल को मश्रूम में अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हमारा प्रिहिटेड एर फ्रायर बास्केट जो है उसे हम बाहर निकालेंगे और अब यह मश्रूम समें चमच की साहता से एक एक ऐसे एर फ्रायर बास्केट में रखना है इस तरह से और फिर हम इसका जो बास्केट का लेड है वो लगाएंगे और बास्केट को एर फ्रायर में स्लाइड इन करेंगे पहले हमें अब मश्रूम्स को एर फ्राय करना है 185 डिग्रीज पर सिर्फ आठ मिनिट के लिए आठ मिनिट हो जाने के बाद बास्केट को हमने बाहर निकालना है यह देखिए मश्रूम जो है वो एक साइड से फ्राय हुए है तो अभी हम चमच की साइदा से इन सभी मश्रूम्स को फ्लिप करेंगे और फिर एक बार हमें इने एर फ्राय करना है सभी मश्रूम्स को फ्लिप करने के बाद फिर एक बार लिड लगाईए और अब हम एर फ्राय करेंगे इस बार एक सो नब्बे डिग्री पर पांच मिनिट के लिए अब हमारे मश्रूम्स रेडी हैं गरम गरम सर्व करने के लिए अगर आपको और भी एर फ्राइंग रेसिपीज देखने हैं तो इस वीडियो के एंड स्क्रीन पर आपको फिलिप्स एर फ्रायर रेसिपीज की प्ले लिस्ट मिलेगी उस पर क्लिक करें और बाकी एर फ्रायर वीडियो ज़रूर देखें कुछ सवाल हो एर फ्रायर या एर फ्राइंग से जुड़े दे कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखें मिलेंगे और एक एर फ्रायर रेसिपी या प्रोड़ाक्ट रिवीव के साथ बहुत जल्दी ही तब तक देखते रहे मेरा चैनल रिव्यूस एंड रेसिपीज वाय रमेश्वरी ये वीडियो देखने के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे चैनल को सब्सक्रा करना ना भूले और इस वीडियो को लाइक करें और शेर करें तैंक यू सो मॉच